दोस्तों, बिहार inter spot admission को लेकर काफ़ी बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। वैसे तमाम छात्र छात्राओं के लिए जिनका नामांकन अभी तक इंटर में नहीं हो पाया है। देखिए, कई सारे रीजन हो सकते हैं। पहला कारण ये भी हो सकता है कि आपने online आवेदन नहीं किया हो। दूसरा कारण ये भी हो सकता है कि आपने online आवेदन किया था, प्रथम, द्वितीय और तृतीय तीनों लिस्ट में आपका नाम नहीं आया था। या तीसरा कारण ये भी हो सकता है कि आपका नाम आया था, आपने नामांकन नहीं करवाया है। तो ऐसे तमाम केसों में अगर आप नामांकन लेना चाहते हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है और आपके लिए काफ़ी बड़ी अपडेट है, क्योंकि अभी भी बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और क्लियर इसमें जानकारी दे दिया गया है कि जो भी बच्चे OFSS के माध्यम से इंटर कक्षा में स्पोर्ट के थ्रू अपना नामांकन लेना चाहते हैं या नामांकन आप करवाना चाहते हैं तो आपको पूरी प्रक्रिया को समझना होगा और इस प्रक्रिया से ही आपकी नामांकन होगी। अगर आप नामांकन इसमें नहीं करा पाते हैं तो ये आपके लिए अंतिम मौका होगा, इसके बाद कोई मौका नहीं मिलेगा, आपकी साल बर्बाद होगी। फिर 2024 से 26 सत्र में आपकी नामांकन होगी। तो आइए पूरी जानकारी हम आपको बताते हैं, इसमें कौन कैंडिडेट नामांकन करा सकते हैं, नामांकन कराएंगे तो आपकी क्या प्रक्रिया होगी, जिसकी पूरी जानकारी हम आपको बताने जा रहे हैं। वीडियो पसंद आए तो इसे प्लीज़ एक लाइक जरूर करें और साथ ही साथ आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को उन दोस्तों तक शेयर कर दीजिए जो बच्चे का नामांकन अभी तक नहीं हुआ है। नोटिफिकेशन देखेंगे आज के आ, कल के डेट में रिलीज हुआ है, लेकिन आज जो है इसे पब्लिक कर दिया गया है, जिसमें सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को ये जो लेटर है उससे भेजा है। विषय देखेंगे OFSS के माध्यम से टेन प्लस टू इंटर कक्षा में स्पोर्ट नामांकन के संबंध में नोटिफिकेशन जारी किया गया। लिखा हुआ है कि महाशय उपरोक्त विषय के संबंध में कहना है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना द्वारा दिनांक 26 जून 2023 को प्रथम चयन सूची जारी किया गया था। वही 18 जुलाई 2023 को द्वितीय चयन सूची और बात करें 31 जुलाई 2023 को तृतीय चयन सूची जारी कर दिया है। अब इन तीनों सूची में जिन बच्चे का नाम आ, हुआ है उनके बाद नामांकन हुआ है, उसके बाद जो इसका अपडेशन का काम है, जो भी कॉलेज महाविद्यालय है उनका काम था कि इसको अपडेट करना। अपडेट करने के बाद यहाँ पर बताया गया है कि जो सीटें अभी भी रिक्त रह गई उन सीटों पर स्पोर्ट एडमिशन की प्रक्रिया के तहत OFSS पोर्टल से आवेदन पत्र की प्रति डाउनलोड कर संबंधित विद्यालय महाविद्यालय में जमा करेंगे। यहाँ पर आप समझिए कि देखिए बताया गया है कि कि स्पोर्ट नामांकन हेतु ये जो निम्नांकित तीन श्रेणी के विद्यार्थी है जो इसके तहत नामांकन करा सकते हैं। पहला है देखेंगे वैसे विद्यार्थी जिनका चयन सूची जो जारी हुआ था तृतीय चयन सूची में भी नाम नहीं आया था, वैसे विद्यार्थी नामांकन करा सकते। प्रथम, द्वितीय, तृतीय तीनों में नहीं आया था तो भी कराइएगा। दूसरा, वैसे विद्यार्थी जिन्होंने OFSS के माध्यम से आवेदन नहीं किया है वैसे विद्यार्थी भी इसके लिए भाग ले सकते हैं। तीसरा, वैसे विद्यार्थी जिनका पर चयन हुआ था लेकिन उसके पश्चात भी उन्होंने नामांकन नहीं लिया है, इन तीनों प्रकार के कैंडिडेट जो है इसके लिए आवेदन कर सकते हैं और आप अपना नामांकन करा सकते हैं। अब online आवेदन किनको करना है और कैसे करना है उसकी जानकारी समझिए और किनको online आवेदन नहीं करना है उसकी जानकारी समझिए। अब यहाँ पर बताया गया है कि जो विद्यार्थीगण जिस भी कॉलेज या जिस भी आप जो विद्यालय है उसमें आप नामांकन कराना चाहते हैं स्पोर्ट के थ्रू, तो वैसे विद्यार्थी को एफ एस एस पोर्टल से आवेदन पत्र की प्रति निकालकर 10 तारीख यानी 10 कल से 10 जुलाई सॉरी 10 अगस्त 2023 से 15 अगस्त 2023 के बीच जमा करेंगे। ऐसे विद्यालय महाविद्यालय जिनमें तृतीय चयन सूची के बाद भी जो सीटें बची हुई है उसी विद्यालय में जमा करेंगे। तो इसकी जानकारी कैसे मिलेगी, तो इसको इसके लिए आपको क्या करना है, अगर आपने online आवेदन किया है, देखिए online आवेदन किनको नहीं करना समझ लीजिए। जो बच्चे online आवेदन किए हुए थे जिनका किसी सूची में नाम नहीं आया था या नाम आया था आपने नामांकन नहीं करा है, वैसे विद्यार्थी को online करने की आवश्यकता नहीं है। आपने online आवेदन किया होगा, उसका जो प्रिंट आपके पास होगा या पोर्टल पर आप लॉगिन कर कर, हम अभी आपको बता देंगे इससे लॉगिन कर कर प्रिंट कैसे निकालेंगे, उससे निकाल कर आपके नज़दीक में जो भी कॉलेज है उसमें जाकर आप डायरेक्ट नामांकन करवा लीजिए, या आपको विद्यालय में जमा करना होगा। यहाँ पर जमा करने की बात कही गई है तो 10 तारीख से 15 तारीख के बीच में जिस भी विद्यालय में आपको नामांकन चाहिए उस विद्यालय में जमा कर दीजिए। और यहाँ पर आपके मन में कन्फ्यूजन होंगे कि क्या हम एक ही विद्यालय में जमा करें या एक से अधिक में, तो उसकी भी जानकारी इसमें दिया गया है, हम आगे आपको बात करेंगे। देखिए यहाँ पर बताया गया है कि संबंधित संस्थान के प्रधान को आवेदकों से स्पोर्ट नामांकन के आवेदन पत्र को प्राप्त करने हेतु विद्यालय महाविद्यालय में दिनांक 10 अगस्त 2023 से 12 अगस्त 2023 तक एक काउंटर का व्यवस्था होगा, जहां पर आप जो है आवेदन पत्र को जमा करेंगे और वह विद्यालय आपको एक प्राप्ति रसीद आपको दे देगी। इसका मतलब आपने उस विद्यालय में आवेदन करने के लिए वहां पर आपने फॉर्म को जमा कर दिया है। अब इसके बाद तेरह तारीख को क्या करेगी, देखिए विद्यालय जिस विद्यालय में आप जमा करेंगे वह विद्यालय का काम है कि तेरह अगस्त 2023 को वह अपने विद्यालय के सूचना पथ पर इसकी जो आ, सूची है वो जारी करेगी कि इसमें किन छात्रों को हमने शॉर्ट लिस्टेड किया है। या ऐसा भी संभव हो सकता है विद्यालय आपको जो है मोबाइल पर या ईमेल के माध्यम से आपको सूचित कर दे कि आप इस विद्यालय में शॉर्ट लिस्टेड हो चुके हैं। तो ये दो प्रक्रिया होगी, आपको तेरह तारीख को अपने विद्यालय में जाकर देखना है कि आप उस विद्यालय में शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं या नहीं हुए। ऐसा संभव है कि एक विद्यार्थी अपने नामांकन की संभावनाओं को देखते हुए एक से अधिक विद्यालय महाविद्यालय संकाय में स्पोर्ट नामांकन हेतु आवेदन पत्र भरेंगे। मतलब कि ऐसा भी हो सकता है, अगर मान लीजिए कोई ऐसा कॉलेज है जहां पर सीटों की संख्या कम है और एक और आपके नज़दीक में कोई कॉलेज है उसमें सीटें हैं, तो आप दो जो कॉलेज है उसमें भी स्पोर्ट एडमिशन के लिए अपना जो आवेदन फॉर्म है उसको आप जमा कर सकते हैं, क्योंकि आपको 12 तारीख तक जमा करनी है, 13 को कॉलेज इसकी सूची जारी करेगी। साथ ही साथ वैसे बच्चे जिन्होंने अप्लाई नहीं किया है, आप इनके पोर्टल पर जाकर आप अप्लाई कर सकते हैं। आपकी अप्लाई की जो प्रक्रिया है, हो सकता है ये 10 तारीख से लिंक एक्टिव कर दे, या ऐसा भी हो सकता है कि जो विद्यालय में जमा करने की तिथि है ये आपको बताया गया है कि इस बीच में कभी भी आपको जारी कर देगा। कल परसों में आपको ये लिंक जो है जारी कर दिया जाएगा, जहां से आप अप्लाई कर सकते हैं जो बच्चे online नहीं किए थे। उसके बाद बताया गया है कि नामांकन कराने के उपरांत जो भी सीटें बचेगी वो विद्यालय का काम है कि वो एफ एस एस के पोर्टल पर अपडेट कर दे। उसके बाद नोट में देखेंगे पूरी नामांकन प्रक्रिया समाप्त होने के बाद ये पोर्टल जो है इससे बंद कर दिया जाएगा। तो देखिए, जो बच्चा का अभी तक अप्लाई नहीं हुआ है उन बच्चों को जो है इसी पोर्टल पर आकर आपको आवेदन करना होगा। इसका जो लिंक है हम डायरेक्ट वीडियो डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करा दिया है, जहां पर आप आएंगे यहाँ पर इंपॉर्टेंट लिंक वाले सेक्शन में स्पोर्ट एडमिशन का जो लिंक है आपको मिल जाएगा। या जैसे इसका लिंक एक्टिव होता है, जिन बच्चों ने अप्लाई नहीं कर पाए थे उनको कैसे अप्लाई करना है उसकी जानकारी देंगे। यदि आपने अप्लाई कर दिया है, मान लीजिए आपने अप्लाई कर दिया है और आपने नामांकन नहीं कराया है, तो आपको कैसे अपना फॉर्म डाउनलोड करना है, तो इनके लिए इसके पोर्टल पर जब आप आएंगे एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पर स्टूडेंट लॉगिन का, जिस पर क्लिक करेंगे और एक ऑप्शन मिलता है इंटरमीडिएट में नामांकन हेतु आवेदन करने वाले आवेदक यहाँ क्लिक करें, जिस पर क्लिक करेंगे। और online करते समय आपको एक मोबाइल नंबर पर जो है आपको आईडी पासवर्ड मिला होगा। आईडी आपके मोबाइल नंबर होता है, पासवर्ड आपके नंबर पर होगा, उसको डालकर लॉगिन करेंगे। मान लीजिए पासवर्ड भी नहीं पता है, यहाँ से इसको फॉरगेट कर लीजिएगा और उस आईडी पासवर्ड को कैप्चा को डालकर लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर देखेंगे एक ऑप्शन मिलता है प्रिंट सीएफ का, जिस पर क्लिक करके आप प्रिंट ले लेंगे। और यहाँ पर भी हो सकता है आपको ऑप्शन मिले आपके स्पोर्ट वाला डाउनलोड करने का या डाउनलोड इंटीमेशन का, जिस पर भी क्लिक करेंगे तो हो सकता है एक ब्लैंक ऑफर लेटर आपको मिल जाए जिसको डाउनलोड करें। यही दो प्रक्रिया है जिसको आप यहाँ से डाउनलोड कर कर आप जो है अपने विद्यालय में जो कि कल से जमा कर दीजिएगा 12 तारीख तक, 13 तारीख को कॉलेज सूची निकाल देगी कि आपका किस कॉलेज में नाम आया है, उस कॉलेज में आपकी नामांकन प्रक्रिया होगी। जल्द ही हम एक वीडियो लाएंगे जिसमें उन बच्चों के लिए हम बात करेंगे जिनका अभी तक नामांकन के लिए अप्लाई नहीं हो पाया था, वो online अप्लाई कैसे कर पाएंगे। जिन बच्चों का अप्लाई हो चुका है उनकी भी जानकारी दिया और जिनका नहीं हुआ उसको भी जानकारी दिया। तो इस वीडियो को आप जरूर शेयर करें। वीडियो अगर आपको पसंद आ हो तो इसे लाइक भी जरूर करें। धन्यवाद।